Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बिहार के बीपीएससी चेयरमैन अतुल प्रसाद जी ने एक बार फिर से ट्वीट किया है और बीएड डीएलएड के संबंध में, EXAM के संबंध में जानकारी दी है। बीपीएससी का पीआरटी का EXAM होने जा रहा है, ये इन्होंने क्लियर कर दिया। इससे पहले भी उन्होंने कुछ ट्वीट्स किए थे और उसमें उन्होंने कहा था कि हम EXAM कराने जा रहे हैं। आज के भी ट्वीट में उन्होंने साफ कहा है कि EXAM 24 और 25 अगस्त को पीआरटी का होने जा रहा है और TGT PGT का 25 और 26 अगस्त को होने जा रहा है। तो जो भी छात्र हैं, बीएड वाले हों, डीएलएड वाले हों, बिहार के हों या अदर स्टेट के हों, सब लोग ये EXAM दे सकते हैं, कहीं से भी बीपीएससी ने रोका नहीं है। अब यहाँ पर इनका जो ट्वीट है ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है और इसे समझना आसान नहीं है, फिर भी इसे हम लोग देखते हैं। लिखा गया है कि holding TRE on time and disqualification of some candidate are two different things, यानी कि टीआरई टीचर रिक्रूटमेंट EXAM को होल्ड करना और disqualification of some candidate BEd का प्राइमरी से डिस्क्वालीफाई होना, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। तो मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि ये दोनों अलग अलग चीज़ें कैसे हैं। बीएड वाले पीआरटी में बीपीएससी में आवेदन किए हुए हैं तो ये अलग चीज़ें तो हो नहीं सकती, ये दोनों आपस में कनेक्टेड हैं। हालांकि इन्होंने आगे फिर बताया कि while the former is so far unaffected by the recent order of the honourable Supreme Court, उन्होंने कहा कि जो हमारा नोटिफिकेशन वो पहले आया है और जो रिसेंट सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है इसकी वजह से हमारा नोटिफिकेशन अनअफेक्टेड है। और आगे क्या होगा इसके बारे में तो हम नहीं कह सकते, लेकिन फ़िलहाल ये नोटिफिकेशन बीपीएससी का सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से अनइफेक्टेड है, यानी कि इसका कोई प्रभाव इनके विज्ञापन पर नहीं पड़ रहा है। और उन्होंने कहा कि candidate should be realistic, candidate को वास्तविकता में जीना चाहिए और अपने बेस्ट इंटरेस्ट के हिसाब से इनको अजम्पशन करने चाहिए। तो ये चीज़ें थोड़ा सा इन्होंने लिखा है और साफ साफ इनको लिखना चाहिए था कि बीएड प्राइमरी में EXAM दें, EXAM तय समय पर होने जा रहा है। ये सारी चीज़ें इतना घुमाने की ज़रूरत नहीं थी। करना है तो करना है, EXAM देना है तो देना है। अगर उनको मना करना होता तो सीधे सीधे मना कर देते। मना बीपीएससी कर भी नहीं सकता है क्योंकि बीपीएससी तो कोई एलिजिबिलिटी तय करने वाली संस्था है नहीं, इनको सिर्फ EXAM कराना है। एलिजिबिलिटी तय करने की संस्था एनसीटीई है। एनसीटी के अकॉर्डिंग अभी तक बीएड प्राइमरी में एलिजिबल था तो बीपीएससी उनको EXAM देने दे रही है। आगे अगर एनसीटीई कोई ऐसी नोटिस जारी करता है जिसमें बीएड को लेकर कुछ होता है तो वो आगे की चीज़ें हैं। उन्होंने भी कहा है कि आगे क्या होगा वो तो अभी नहीं कह सकते, लेकिन फिलहाल हम EXAM से रोक नहीं रहे हैं। इसी बीच सीटेट को लेकर भी तमाम खबरें आपने देखी होगी कि सीटेट का जो प्रमाण पत्र है, जो सर्टिफिकेट है बीएड के छात्रों का पीआरटी वाला, वो रद्द हो चुका है। उसके बावजूद बीपीएससी के चेयरमैन अलाउ कर रहे हैं, तो यदि आप EXAM देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। मेरी तरफ से भी आप लोगों को यही राय होगी, यदि आप इंटरेस्टेड हैं, EXAM देना चाहते हैं तो जाइए दे लीजिए, क्योंकि बीपीएससी नहीं रोक रहा है तो हम और आप या कोई भी कौन होता है रोकने वाला। हो सकता है कुछ इसमें आगे ऑप्शन नहीं बने, हो सकता है ये आखिरी मौका हो बीएड के लिए, तो आप चाहें तो EXAM दे सकते हैं। लेकिन काउंसलिंग वगैरह के समय समस्या जरूर देखने को मिलेगी। तब तक तो एनसीईआरटी की तरफ से स्पष्टीकरण भी आ जाएगा, लेकिन फिलहाल जब नहीं रोका जा रहा है तो आप EXAM दे सकते हैं। इसी पीछे खबर और निकल कर आई है कि डीएलएड के छात्र पटना हाई कोर्ट में रिट लगा रहे हैं और वो मांग करेंगे कि बीएड को बीपीएससी की प्राइमरी शिक्षक भर्ती से बाहर किया जाए, जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ गया है और सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया है कि बीएड प्राइमरी में नहीं रह सकता। और जोधपुर हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है कि 28 जून 2018 का नोटिफिकेशन रद्द है, यानी कि जो आधार था जिसके बेस पर बीएड प्राइमरी में आया था वही रद्द हो चुका है, ब्रिज कोर्स वाला सिस्टम भी रद्द हो चुका है। तो आखिर बीपीएससी कैसे बीएड को प्राइमरी में EXAM देने दे रही है? तो बहुत ही जल्द जो डीएलएड के छात्र हैं वो बिहार के पटना हाई कोर्ट में रिट लगाएंगे और ये मांग करेंगे। तो वहाँ से भी जो भी अपडेट होगी आपको सूचना दिया जाएगा। और इतना जल्दी रिट लगाना, सुनवाई होना और फिर कोर्ट का ऑर्डर आना इतना जल्दी, तो ये सब कुछ नहीं हो पाएगा क्योंकि ज़्यादा समय है नहीं, अब 10-12 दिन का समय बचा है EXAM में। इसके बावजूद डीएलएड वाले अपनी कोशिश कर रहे हैं और इधर बीपीएससी तो अड़ा हुआ है, वो EXAM कराएंगे। तो ये सारी जानकारी है, ये सारी अपडेट है और मैंने आपको यहाँ पर सारी जानकारी बिल्कुल सही तरीके से पहुँचाने की कोशिश की है। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको सारी जानकारियाँ मिलती रहे। Thanks for watching.